हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Sleepy Classes में। मेरा नाम है आयुष रैना और आज हम डिस्कस करेंगे कि मेंस के जो सवाल होते हैं उसमें जो डायरेक्टिव वर्ड्स हैं उन डायरेक्टिव वर्ड्स को कितना समझने की ज़रूरत है, आंसर लिखते वक्त किन चीज़ों का ध्यान उसमें हमें रखना चाहिए और क्या डायरेक्टिव वर्ड्स ओवररेटेड हैं, क्या हम उनके बारे में बहुत ज़्यादा डिस्कशन करते हैं, क्या कहीं ना कहीं वो हमारी मदद करते हैं। We'll try to discuss these things. मेरा नाम है आयुष रैना और मैं पॉलिटी एंड गवर्नेंस के साथ साथ मेंस आंसर राइटिंग को मैनेज करता हूं। यहाँ पे मैंने 3 बार मेंस लिखा है, इंटरव्यू भी दिया है और इस सारे एक्सपीरियंस के दौरान जो भी चीज़ें मैंने सीखी हैं मैं आपके साथ शेयर करता आया हूं। UPSC Mains जो एग्जाम होता है सब्जेक्टिव टाइप एग्जाम होता है। इसका मतलब इसमें आपको 150 से 250 शब्द में एटलीस्ट जनरल स्टडीज 1 से लेकर 4 तक जो पेपर होते हैं उसमें अपने आंसर्स लिखने होते हैं। और ये जो आंसर्स हैं ये आपको एक ब्लैंक शीट पे लिखने हैं। इसका मतलब सारा का सारा काम आपका है, आपके सामने कोई ऑप्शंस नहीं है, आपके सामने कोई स्टेटमेंट्स नहीं है जिनको आप एलिमिनेट कर सकते हैं। है तो सिर्फ एक क्वेश्चन जो ज्यादा से ज्यादा 2 या 3 लाइन का, मैक्सिमम 4 लाइन का होता है। अब ये डायरेक्टिव्स क्या होते हैं जिनके बारे में बहुत ज्यादा चर्चा मार्केट में चलती कि जब भी क्वेश्चन पढ़ें तो डायरेक्टिव वर्ड को जरूर ध्यान में रखें क्योंकि उससे आंसर बेहतर तरीके से आंसर कर पाओगे। देखते हैं, सबसे पहले मैंने एनालाइज किया यूपीएससी के 2023 के चारों सब्जेक्ट के पेपर्स को और वहां पे मैंने पाया कि अगर हम देखें तकरीबन जनरल स्टडीज 1 2 3 में तो 20-20 क्वेश्चन होते हैं, तो ये हो गए 60 क्वेश्चंस। जनरल स्टडीज 4 के अंदर 13 क्वेश्चन थ्योरी के होते हैं और 6 केस स्टडीज होते हैं, तो अगर मैं इनको भी एक एक क्वेश्चन मानूं तो 19 क्वेश्चंस, सो रफली 80 क्वेश्चंस है ना, 79-80 क्वेश्चंस है। 80 क्वेश्चंस में से जो डायरेक्टिव्स जिसके बारे में बहुत ज्यादा बात होती है वो डायरेक्टिव्स इस्तेमाल हुए हैं 11, 7, 18, 25, 28, 30, 32, 34, 35, 35। So first observation that is कि 80 में से सिर्फ 35 क्वेश्चंस में ये डिफरेंट डायरेक्टिव वर्ड्स यूज हुए हैं। बट सिर्फ कहना भी गलत होगा क्योंकि 35 is more और almost 50% of the total number of questions. वहीं दूसरी ओर अगर मैं दूसरे पर्सपेक्टिव से देखूं तो 55 ऐसे क्वेश्चन हैं जिसमें सीधा-सीधा आपसे पूछा गया है what do you think about this, how do you think about this, तो सीधा ही क्वेश्चन पूछा है, उसमें कोई डायरेक्टिव वर्ड का खेल नहीं। और इनफैक्ट कुछ वर्ड्स तो यूज ही नहीं किए गए 2023 के मेंस में, अगर किए भी जाएंगे अगले मेंस में तो एक या दो से ज्यादा इसके ऊपर सवाल नहीं बनेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें डायरेक्टिव्स को उतनी ही इंपॉर्टेंस देनी चाहिए जितनी वो डिजर्व करते हैं, that is almost less than 50%। Secondly, most of the directives जो हैं वो 3 तरीके के थे। नंबर 1, डिस्कस करने के लिए हमें बोला गया था। सेकेंडली, हमें कमेंट करने के लिए बोला गया था किसी पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर। और तीसरा, हमें एक्सप्लेन करने के लिए, समझाने के लिए बोला गया था।
अगर इन पर्टिकुलर कीवर्ड्स को, डायरेक्टिव्स को देखें तो इनको समझना तब आसान है अगर मैं इन्हें क्वेश्चन के कॉन्टेक्स्ट में डिस्कस करूं। जब discuss, comment, explain, evaluate, describe, examine, assess, analyse, elucidate, critically examine, critically analyse लिखा हो, तब आंसर में कितना फर्क आता है यह समझना तब आसान है जब क्वेश्चन के साथ डिस्कस किया जाए। Now first let us discuss this type of question. This was asked in general studies 1। इसका डायरेक्टिव वर्ड है discuss. Discuss the consequences of climate change on food security in tropical countries. Mains का क्वेश्चन आंसर करते वक्त एक चीज का ध्यान रखना है, क्वेश्चन दो बार पढ़ेंगे। एक बार यानी पहली बार जब हम पढ़ेंगे तब हम उसे जस्ट गो थ्रू करेंगे, लेकिन दूसरी बार जब हम पढ़ेंगे तो हम कीवर्ड्स को हाईलाइट करेंगे, अंडरलाइन करते हुए, मार्क करते हुए, कैसे भी। सबसे पहला कीवर्ड यहां पे है discuss, which is the directive word. Discussion का मतलब है कि आप मान लीजिए दो तीन चार लोगों से एक टॉपिक के ऊपर बात कर रहे हो। इसका मतलब उस डिस्कशन में आपके, दूसरे व्यक्ति के, तीसरे व्यक्ति के, चौथे व्यक्ति के, सबके पॉइंट शामिल होंगे। इसका मतलब discussion is like a holistic topic that is discussed among three और फोर फ्रेंड्स, और उसमें मल्टीपल टाइप की बातें हो सकती हैं। उसमें कोई पैमाना नहीं है कि आपने एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस लिखने हैं, आपने असेस नहीं करना है, इवैल्यूएट नहीं करना है, बस डिस्कस करना है। Second keyword is consequence. Consequence मतलब आउटकम। अब कॉन्सिक्वेंस जब भी आपने देखा तो आप हमेशा दिमाग में सोच सकते हो कि किसी भी चीज के शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंस हो सकते हैं। किसी भी चीज के शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंस हो सकते हैं। कभी-कभी ये फिट बैठता है, कभी-कभी नहीं बैठता है, हर क्वेश्चन में नहीं चलेगा, लेकिन I am just telling you कि क्वेश्चन पढ़ने के टाइम पे आपके दिमाग में क्या-क्या चीजें दौड़नी चाहिए। Climate change, we know what is climate change, but we need to know specifically tropical countries में, ट्रॉपिक्स की जो बेल्ट है वहां पे फूड सिक्योरिटी के ऊपर क्लाइमेट चेंज का क्या प्रभाव पड़ रहा है। अब जैसे ही आप ये क्वेश्चन देखोगे तो आपके मन में बहुत सारी चीजें घूमने घूमने लगेंगी। नंबर वन, क्लाइमेट चेंज से एक्सट्रीम वेदर फिनोमेना होते हैं। सेकेंडली, क्लाइमेट चेंज से सी लेवल राइज होता है। थर्डली, क्लाइमेट चेंज से बहुत सारे क्रॉप्स जो एक पर्टिकुलर टेम्परेचर को झेल पाते थे वो आगे नहीं झेल पाएंगे। ठीक है। Point number four, even the livestock species, क्योंकि बहुत सारे ट्रॉपिकल कंट्रीज लाइवस्टॉक के ऊपर डिपेंडेंट है और लाइवस्टॉक आगे ग्रेजिंग के ऊपर डिपेंडेंट है, तो क्लाइमेट चेंज उसको भी प्रभावित करती है।
Climate change is going to impact in all these aspects. और ट्रॉपिकल कंट्रीज के बारे में आपसे पूछा गया है, तो इसमें सिंपली आप एक एक पॉइंट उठा के डिस्कस करोगे, बात करोगे इसके बारे में, साथ ही साथ एग्जाम्पल्स दोगे। फॉर एग्जाम्पल अगर सी लेवल राइज होता है तो इंडिया के इंडिया के भी ट्रॉपिकल एरिया में कुछ कुछ पार्ट आता है, तो इंडिया के जो कोस्टल प्लेन्स हैं वहां पे किस तरीके से सी लेवल राइज की वजह से, ठीक है, आपकी कोस्टल एक्वाकल्चर एक्टिविटीज, आपकी कोस्टल फार्मिंग एक्टिविटीज अफेक्ट हो सकती हैं। इसी के साथ साथ इकोनॉमिक सर्वे ने 2018 में ही बता दिया था कि क्लाइमेट चेंज की वजह से जो मैक्सिमम टेम्परेचर्स बढ़ जाएंगे उसमें हमारे बहुत सारे क्रॉप्स अफेक्ट होंगे, और वो डायरेक्ट टेम्परेचर इंक्रीज की वजह से नहीं, वो रेनफॉल रेनफॉल पैटर्न के कम होने की वजह से, ड्रॉट कंडीशंस की वजह से और ground water conditions, ground water table के डिक्रीज की वजह से अफेक्ट हो जाएंगे। तो कहने का मतलब इस इस क्वेश्चन के अंदर मल्टी डायमेंशनल डिस्कशन हो सकता है। अब अगर यहीं पे मान लीजिए यहीं पे डिस्कस की जगह कमेंट होता तो आपका आंसर बदलता नहीं to a large extent, but because यहां पे कमेंट करने के लिए आपको कहा गया है तो अल्टीमेटली जब भी आप किसी चीज पे कमेंट करते हो तो आप किसी प्रकार का जजमेंट पास करते हो। जजमेंट इन द सेंस कि ये बहुत बड़ा थ्रेट है या नहीं, या इस थ्रेट को संभाला जा सकता है या नहीं, या ये थ्रेट एंथ्रोपोलॉजिकल है यानी ह्यूमंस द्वारा ज्यादा बनाया गया है या नेचुरली बनाया गया है। There has to be a statement of judgement when you are commenting on something. ठीक है, जजमेंट बिना लॉजिक, बिना रीजन, बिना आर्ग्यूमेंट के नहीं हो सकती है, बट जजमेंट देना है। डिस्कशन में आप फ्री फ्लोइंग बात कर सकते हो कि भाई ये चीजें हैं और इन चीजों के बारे में डिस्कस करना है। एक और डिस्कस के क्वेश्चन का एग्जांपल देता हूं मैं आपको। Discuss the role of Competition Commission of India. ठीक है, discuss the role of Competition Commission of India. अब मान लीजिए ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया जो 2023 में पूछा गया था। अब आपसे डिस्कस करने के लिए पूछा गया था, 10 मार्क्स का क्वेश्चन था, 150 वर्ड्स का क्वेश्चन था। इसके अंदर आपको उसे असेस करने के लिए नहीं कहा गया है कि वो सही काम कर रहा है या गलत काम कर रहा है। आप बस डिस्कस करते, उसके एक या दो नेगेटिव पॉइंट बता देते और आंसर को कंक्लूड करते। लेकिन यहीं अगर आपसे इवैल्यूएट या असेस करने के लिए कहा जाता तो इवैल्यूएट और असेस करते वक्त आपको इक्वल वेटेज देनी पड़ेगी उसकी अचीवमेंट्स को और उसकी शॉर्टकमिंग्स दोनों को। Please try and understand the meaning of the question does not change drastically, but the way you approach the question that changes. अगर कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के रोल डिस्कस करना था तो आप उसके मैंडेट को डिस्कस करते और उसके साथ साथ एग्जाम्पल्स दे देते।
लेकिन अगर आपने उसे इवैल्यूएट करना था तो आप उसके मैंडेट के पॉइंट्स बताते और ये भी बताते कि अपने मैंडेट पर वो किन पॉइंट्स में सक्सेसफुल और किन पॉइंट्स में अनसक्सेसफुल रहा है, और ये रेशियो बराबर होता सक्सेस और नॉन सक्सेस का। कोशिश करते आप बराबर रखने की कोशिश करते, हमेशा बराबर नहीं होता है, परफेक्शन नहीं आती है, लेकिन कोशिश करते। बट डिस्कशन में जरूरत नहीं है, डिस्कस कर दिया वो क्या कर रहा है और दो तीन, एक या दो पॉइंट बता दिए कहां पे उसकी कमी है। Do you understand what I mean to say? Similarly comment वाले जो क्वेश्चन होते हैं उसमें आपको सही गलत एग्री डिसएग्री बताना पड़ता है। तो constitutionally guaranteed independence, sorry constitutionally guaranteed judicial independence is a prerequisite of democracy. एक लोकतंत्र में न्याय प्रणाली की स्वाधीनता, इंडिपेंडेंस बहुत ज्यादा जरूरी है और कॉन्स्टिट्यूशनली गारंटीड होना उसका बहुत ज्यादा जरूरी है। इस पे आपने कमेंट करना था। अब जब आपने कमेंट करना है इसका मतलब कि आपने इसकी एडिक्वेसी बतानी है, मतलब अगर क्या सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनली गारंटीड होना काफी है या लीगल प्रोसीजरली भी वो गारंटीड होनी चाहिए। कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा होना सिर्फ इतने से, is that the prerequisite of democracy और there are some other things that are needed for democracy. साथ ही साथ जब आप कमेंट कर रहे हो तो इसमें आपको कहीं नहीं बोला गया कि ये इंडिया की ही एग्जाम्पल देनी है। You can comment and compare with UK, with US, with France. So I hope you understand कि कमेंट जो है वो किसी प्रकार की जजमेंट पास करनी है, लेकिन वो जजमेंट इस बिना किसी आर्ग्यूमेंट के नहीं होनी चाहिए। तो आप इसमें एंड में कंक्लूड कैसे करोगे? क्योंकि आप कमेंट कर रहे हो, आपने इसका डिस्कशन कंप्लीट कर लिया है, तो आप ये कहोगे कि judicial constitutionally guaranteed judicial independence is a necessary but not sufficient condition for democracy. For a fully functional democracy we need more measures of accountability that go beyond the constitution. ठीक है, तो आप कमेंट कर रहे हो और बिल्कुल डंके की चोट पे कमेंट कर रहे हो विद आर्ग्यूमेंट्स, यूं ही हवा में नहीं। अगेन, जैसे वहां कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में डिस्कस करने के लिए कहा गया था, वैसे ही जीएस टू के 2023 के इस क्वेश्चन में नालसा के रोल को असेस करने के लिए कहा गया था। NALSA legal services authorities act 1987 के तहत बनाया गया था और इसकी जिम्मेदारी थी कि ये free legal aid to the poor पहुंचाए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को लीगल एड का एक्सेस मिले, जिन लोगों के केसेस कोर्ट में बहुत समय से पेंडिंग है उनको लोक अदालत के माध्यम से जस्टिस प्रोवाइड किया जा सके। अब इसमें आपको असेस करना था role. If you are able to assess, you need some kind of data to back it. For example, अगर आप केसेस की पेंडेंसी अभी भी देखोगे तो बहुत ज्यादा है। अगर नालसा अपना काम कर रही होती तो अदालतों से बहुत सारे केसेस चले जाते लोक अदालत के पास और वो रिजॉल्व हो रहे होते। वहीं दूसरी तरफ अगर आपने सक्सेस वाली पार्ट बताना है तो आपको कुछ आइडिया होना चाहिए कि लोक अदालत के थ्रू फ्री लीगल एड यानी कि प्रो बोनो जो असिस्टेंस प्रोवाइड की जाती है उसके थ्रू कितने लोगों की सहायता हुई है, कितने लोगों की मदद हुई है। तो असेस करने के लिए आपको किसी न किसी प्रकार का डेटा, सब्सटैंशिएटेड एविडेंस देना पड़ेगा, फैक्ट देना पड़ेगा, नहीं तो आपका आंसर काफी हद तक अधूरा रह जाएगा। क्योंकि आप जब किसी चीज को असेस करते हो तो आपके पास उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। एनालाइज, एनालाइज का क्या मतलब है? एनालाइज का मतलब है break down a problem into its parts and then try to understand each of them, try to explain each of them. ठीक है, तो एनालिसिस जब आपसे बोला जाता है करने के लिए तो उसमें वो कॉजेज वाला पार्ट डिटेल्ड में डिस्कस होगा। ठीक है, तो डैम फेलियर्स के बारे में एक स्टेटमेंट दी गई है कि वो हमेशा कैटेस्ट्रॉफिक होते हैं, डाउनस्ट्रीम साइड पे खास तौर पे वो कैटेस्ट्रॉफिक होते हैं। डाउनस्ट्रीम मतलब कि डैम जहां बना है वहां से डाउनस्ट्रीम जो एरियाज हैं, resulting in colossal loss of life and property. और आपको कॉजेज ऑफ डैम फेलियर्स के बारे में एनालाइज करने के लिए कहा गया है। इसका मतलब आपके क्वेश्चन का मेजर फोकस होगा कि डैम्स क्यों फेल होते हैं, उसके 3 4 5 पॉइंट आपके पास तैयार हों और उन 3 4 5 पॉइंट को आप डिस्कस करो। एग्जाम्पल उसी में फिट कर दो, उसके लिए अलग से बनाने की जरूरत नहीं है, इसी एनालिसिस में फिट कर दो दो एग्जाम्पल्स जो आप दे सकते हो। तो अगर आप बात करते हो मुल्ला पेरियार डैम की, या अगर आप बात करते हो तेहरी डैम की, कुछ केसेस में डैम ब्रीचेस होते हैं। अगर आप बड़े डैम नहीं याद कर पा रहे हो तो छोटे-छोटे बराजेस का ब्रीच होना कम से कम याद कर लो। ठीक है, तो हथनी कुंड बराज पिछले साल ही ब्रीच हुआ था, जिसकी वजह से वो you can not call it complete failure of that barrage, but that was mismanagement. तो आप human reasons, natural reasons, coordination के रीजंस, अलग-अलग रीजंस दे सकते हो और उन रीजंस को डिस्कस करना है कि मैंने अगर बता दिया कि डैम फेलियर का एक कॉज है पुअर कंस्ट्रक्शन मटेरियल, तो मैं सिर्फ इतने से नहीं छूट जाऊंगा, वहां पे मुझे बताना पड़ेगा कि डैम की स्ट्रक्चरल इंटेग्रिटी, डैम की स्ट्रक्चरल इंटेग्रिटी कैसे अफेक्ट होती है। अगर डैम के फेल होने का कारण यह है कि वो बहुत पुराने हैं, ओल्ड है, और उसमें रेट्रोफिटिंग नहीं हुई है, उसमें रीवर्क नहीं हुआ है, उसमें किसी तरीके का रिकंस्ट्रक्शन काम नहीं हुआ है, तो मुझे बताना पड़ेगा वो। यही है analysis. You cannot just list down the points over there, because if you list down the points, ज्यादा पॉइंट लिखने के नंबर इस क्वेश्चन में नहीं मिलेंगे। इस तरीके के क्वेश्चन में अगर आप 3 से 4 पॉइंट ही लिखते हो लेकिन उनको अच्छे से डिस्कस करते हो तो आपको ज्यादा नंबर मिलने के ज्यादा चांसेस हैं।
नाउ किसी भी ऐसे टॉपिक के ऊपर असेस और इवैल्यूएट को एक ही कैटेगरी में रख लो। इवैल्यूएट भी वही है, आप किसी चीज के पॉजिटिव्स नेगेटिव्स को डिस्कस करो और उसके बाद अपनी वैल्यू स्टेटमेंट दो कि आपको लगता है कि ये चीजें बेहतर होनी चाहिए। इवैल्यूएशन में हमेशा आपने वे फॉरवर्ड देना है। कोशिश तो करते हैं कि हर क्वेश्चन में वे फॉरवर्ड दे, लेकिन अगर आपको किसी चीज के बारे में असेसमेंट या इवैल्यूएशन देना है तो आप जरूर बताओगे कि उसे ठीक करने के लिए क्या करना है। फिर आता है question examine. Examine is very similar to analysis. The only thing that you need to do is कि एग्जामिन के अंदर अगेन आपको सोल्यूशन प्रोवाइड करना बेहद जरूरी है। एनालिसिस में सोल्यूशन प्रोवाइड करना may not be that important, but examine करने में बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक है, तो अगर यही चीज मान लीजिए कि इसी क्वेश्चन में एग्जामिन द कॉन्सिक्वेंसेस होता तो आप उसके एंड में जरूर बताते, यहां पे भी बताओगे वे फॉरवर्ड बाय डिफॉल्ट है, लेकिन एग्जामिन में अगर आप वे फॉरवर्ड नहीं बताते हो तो आपके नंबर कटने के चांस है। Having discussed all these things, discuss करना, कमेंट करना, एक्सप्लेन करना। एक्सप्लेन करने में कुछ नहीं, एक्सप्लेन में तो बताना है, है ना। एक्सप्लेन में तो कोई भी ऐसा छिपा हुआ कीवर्ड नहीं है, जो आपको जो उसके बारे में जानते हो वो समझाना है, that's it. Evaluate is like assess only, ठीक है। Analyse as I discussed, examine भी मैंने डिस्कस किया। डिस्क्राइब, डिस्क्राइब करने के लिए बोलते हैं तो इसका मतलब कोई बहुत ही फैक्चुअल चीज होगी, उसको डिस्क्राइब करना है, ठीक है, फैक्चुअल चीज होगी उसको डिस्क्राइब करना है, तो उसके बारे में ज्यादा डिस्कशन आपको क्या है कि you need not think कि अच्छा इसमें क्या लिखे, जो उसके बारे में पता है, जो जानकारी है वो लिख दो। Elucidate is same as explain, elucidate is same as explain. Now whenever critically is written against anything, ये यहां बच्चे बहुत वो हो जाते हैं, critically analyse, critically examine. Critically का मतलब ये नहीं होता है कि इसमें सिर्फ नेगेटिव पॉइंट्स लिखने हैं, क्रिटिसाइज करना है, प्लीज इस चीज को दिमाग से हटा दो। लेकिन क्रिटिकली एनालाइज में यह पक्का पता है कि जो वो स्टेटमेंट पूछ रहा है या जिस बारे में वो पूछ रहा है उसे पता है उसमें कमियां हैं। I repeat, क्वेश्चन की जो टोन होती है उसे समझना जरूरी है। जब वो आपको क्रिटिकली एनालाइज करने के लिए कह रहा है तो वो अज्यूम कर चुका है, वो भी ये मानता है कि इस पर्टिकुलर प्रोसेस में कमियां है। फॉर एग्जाम्पल वो आपको अफ्सपा को क्रिटिकली एनालाइज करने के लिए कहता है तो अफ्सपा या एक्ट के अंदर जो कमियां हैं, खामियां हैं, उसको आपने हाईलाइट करना है, ब्रिंग आउट करना है। You will write the positive points as well, but the negative points will be more, and preferably I would say negative points पहले लिखे जाएंगे उसके।
ठीक है, और बाद में despite having this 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 there are some positives as well, ठीक है, but that does not mean you will not write the positive points, बिल्कुल गलत है। तो अब इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए तब भी मैं बताऊं, तब भी मैं बताऊं तो आपको क्या करना है, ये मैंने इसकी डिक्शनरी डेफिनेशन भी दे दी है ताकि आपको आइडिया लग जाए, वैसे तो बता दिया। क्वेश्चन को पूरी तरीके से पढ़ना जरूरी है, सिर्फ और सिर्फ कॉन्टेक्स्ट डिटरमिन करेगा कि आप क्वेश्चन में किस सेंस में आंसर लिखोगे। जैसे in the view of declining average size of land holdings in India, which has made agriculture non-viable for a majority of farmers, should contract farming and land leasing be promoted in agriculture? Critically evaluate the pros and cons. This question is very clear that you have to talk about pros and cons of contract farming, number one, and land leasing, number two. But the statement before this must not be ignored. You will not directly jump towards contract farming and land leasing. You will talk about कि इंडिया में लैंड होल्डिंग का एवरेज साइज कम हो रहा है। You can use the agriculture census, you can use NITI Aayog data, you can use NABARD data, कोई भी डेटा यूज करो, लेकिन ये बात सब्सटैंशिएट कर दोगे मजा आ जाएगा उसको जो एग्जामिनर है। दूसरी बात, एग्रीकल्चर नॉन वायबल बन गया है ये तय है, this is not even an argument, and ये कॉज इफेक्ट भी तय है कि average size of land holding के कम होने की वजह से एग्रीकल्चर नॉन वायबल हो गया है। There may be other factors but this is the most important factor. तो कभी आप इस फैक्ट को कॉन्टेस्ट नहीं करोगे क्वेश्चन में। इसमें, इस क्वेश्चन में contract farming as a solution and its pros and cons आप डिस्कस करोगे, land leasing as a solution, pros and cons discuss करोगे। तो इसमें यह जरूरी नहीं है कि कीवर्ड, सॉरी डायरेक्टिव वर्ड क्या था। Again again Right to Persons with Disabilities Act remains only a legal document without intense sensitization of government functionaries and citizens regarding disability. This is a statement which the examiner believes is correct. वो आपसे कमेंट करने को जरूर कह रहा है, लेकिन वो बिलीव कर रहा है स्टेटमेंट में, इसकी टोन से ही पता लग जाएगा। तो आप कभी ये नहीं कहोगे कि नहीं नहीं right to persons with disabilities act जो है it's much more than that, it's working brilliantly, there is no problem with this. Comment का मतलब फ्री फ्लो नहीं है कि कुछ भी स्टैंड ले लो, एग्जामिनर का स्टैंड समझना भी जरूरी है। ये इंटरव्यू नहीं है जिसमें वो आपसे ट्रिक क्वेश्चन पूछेगा और बोलेगा कि एग्री करो मेरे साथ। 99% of the question will be very straightforward. This also gives you the idea कि वो किस कॉन्टेक्स्ट में कमेंट करने के लिए कह रहा है। वो किसी भी कैजुअल चीज पे कमेंट करने के लिए नहीं कह रहा है, वो ऐसी ऑब्जर्वेशन पे कमेंट करने के लिए कह रहा है जो उसकी नजरों में सही। तो प्लीज जितने क्वेश्चंस करोगे, ब्रेनस्टॉर्मिंग करोगे, उतना आपके लिए बेहतर होगा। दोस्तों डायरेक्टिव्स के साथ साथ उसको अप्लाई करना बहुत ज्यादा जरूरी है, and even more importantly apply करने के साथ साथ उसको बार बार अपने टेस्ट में यूज करना और इवैल्यूएट करवाना बहुत ज्यादा जरूरी है।
Mains test series 2024 जो हम लॉन्च कर रहे हैं 30 तारीख से शुरू होगी और इसमें आपको इवैल्यूएशन के साथ साथ यह मौका भी मिलेगा कि रेगुलर इंटरवल्स पे वन टू वन कॉल्स होंगे, डिस्कशंस होंगे। I will be conducting those calls and discussions and जो भी टेस्ट आप लिखेंगे, दो टेस्ट तीन टेस्ट के बाद आपके साथ मैं डिस्कस करूंगा आपकी आंसर कॉपीज में कहां कहां कमियां हैं, कहां कहां इंप्रूवमेंट हो सकती है और वो इंप्रूवमेंट कैसे हो सकती है, इस बात का आपने ध्यान रखना है। मॉडल आंसर्स तो हर कोई दे रहा है, लेकिन हमारे मॉडल आंसर रहेंगे कंसाइज टू द पॉइंट और सिर्फ की फैक्ट्स फिगर्स इंफॉर्मेशन से भरे हो। तो इसीलिए आप कोशिश कर सकते हो, अगर आप चाहते हो एनरोल कर, करना, 10% आपको डिस्काउंट मिल सकता है। इसी के साथ साथ स्पेशल प्रायोरिटी ग्रुप के अंदर ही, स्पेशल प्रायोरिटी ग्रुप के अंदर हमारा टेस्ट सीरीज भी है और special priority group for mains के लिए हमारा क्रैश कोर्स भी है जो आप अवेल कर सकते हो, जिस क्रैश कोर्स के थ्रू आपको 360 डिग्री कवरेज मिलेगा सभी रेलेवेंट टॉपिक्स का, करंट अफेयर्स जो मेंस में यूज हो सकते हैं उसका, फ्रेमवर्क्स जो आप यूज कर सकते हो एक ही तरीके के क्वेश्चंस को आंसर करने का, और सोशल इश्यूज यहां पे शेखर सर खुद लेने वाले हैं। Social issues is very very critical. बच्चे छोड़ के चले जाते हैं, बच्चे को पता ही नहीं होता है कि जीएस वन में 6 से 7 क्वेश्चन सोशल इश्यूज का आ रहा है, विच इज ऑलमोस्ट और I say more than one third of the paper. तो ये सारी चीजें कवर की जाएंगी और इस पे भी 10% डिस्काउंट अवेलेबल हो सकता है। जरूर हमें संपर्क करें if you are interested. Otherwise हमारे सेशंस आपकी मदद करते रहें, यही हमारी मनोकामना है। धन्यवाद।